motivation एक ऐसा ट्रैप है जिसमें बहुत लोग फंस चुकी हैं। आपने बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल वीडियोस अभी तक देखी होंगी, कुछ वीडियोस पे लाखों में करोड़ों में व्यूज़ हैं, बट उसमें से 10% लोग भी सक्सेसफुल नहीं है। जैसे आप कोई बुक रीड करते हो, उस बुक को कितने लोग खरीदते हैं, बट उसमें से 5% भी सक्सेसफुल नहीं हो पाते। ये एक ऐसा ट्रैप है जब इसमें आप एक बार फंस जाते हो, इससे बाहर निकलना बहुत मुश्किल है। मुझे बहुत लोग ऐसे मिले अपनी लाइफ में जिन्होंने बहुत बड़ी अचीवमेंट्स अपनी लाइफ में हासिल करी हैं, एंड जब मैंने उनसे ये क्वेश्चन किया कि motivation का क्या सीन है, आप कैसे मोटिवेट फील करते हो डेली, एंड उन्होंने मुझे आंसर दिया जिसने मेरा टोटली पर्सपेक्टिव चेंज कर दिया कि जब आप motivation की बात कर रहे हो ना, आप किसी से motivation नहीं मांग रहे, आप किसी से परमिशन मांग रहे हो। तो उससे क्या होता है कि आपको हमेशा कोई ना कोई चाहिए जो आपको बस आपके बारे में अच्छा बताता रहे, आपको पुश करता रहे। वो कुछ टाइम के लिए तो काम करेगा, बाद में फिर आप डीमोटिवेट हो जाते हो। तो इसको समझना बहुत जरूरी है। सबसे पहले आपको ये अंडरस्टैंड करना होगा कि इट्स कॉमन, हर एक पर्सन इससे गो थ्रू होता है, जरूरी नहीं कि सिर्फ आप ही हो रहे हो। बड़े बड़े लोग जैसे कि मुकेश अंबानी, धीरूभाई अंबानी, बिल गेट्स, हर एक पर्सन इससे गो थ्रू होता है, अभी भी सभी हो रहे हैं, हर एक की लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं, ये कॉमन है। पहले तो हमें ये एक्सेप्ट करना होगा। इसका रीजन ये है कि हमारा जो ब्रेन है वो इस तरीके से फंक्शन करता है कि उसको हमेशा कोई शॉर्टकट चाहिए, एंड जब भी आप किसी प्रॉब्लम में हो बस उसको उस प्रॉब्लम से बाहर निकलना है कैसे ना कैसे। उसमें वो मोटिवेशनल वीडियोस ढूंढेगा, किसी से हेल्प मांगेगा। तो उस प्रोसेस में क्या होता है कि हम अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं। हमें ये अंडरस्टैंड करना होगा कि ये होगा, इसको हमने इग्नोर करना है, क्योंकि आपका ब्रेन ही उस हिसाब से फंक्शन करता है। अगर आप ब्रेन के रिगार्डिंग और स्टडी करोगे ना, आपको पता लगेगा कि आपका एनवायरनमेंट आपको कैसे इन्फ्लुएंस करेगा, कि आसपास क्या आपके पास है, कैसे लोग हैं, उस हिसाब से आपकी थिंकिंग हो जाती है, उस हिसाब से आप डिसीजन लेने लगते। तो इतना आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि अगर आप मोटिवेट नहीं फील कर रहे कि आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, जो आपको डिप्रेशन है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसको एक्सेप्ट करो। सेकंड, जो आपकी बॉडी है वो हमेशा रेस्ट चाहेगी। जब आप सुबह उठते हो आपको फील होता है कि यार मुझे थोड़ा सा और सोना है, आपका ब्रेन भी सिग्नल देता है कि कोई बात नहीं 20 मिनट और सो जाओ। वो हमेशा कंफर्ट ही मांगेंगे आपसे, बट जो आपकी सोल है, जो आपकी डिजायर है, वो चाहती है कि आपने कुछ करना है। तो अभी आपके पास क्या बचा है, या तो आप अपनी डिजायर के ऊपर काम करो, या अपने दिमाग को सुनो, या फिर जो बॉडी आपकी ज्यादा रेस्ट चाहती है या उसको सुन लो। जिसको सुनोगे वैसा आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर आप अपनी डिजायर की तरफ भागोगे देन आपको वो मिलेगा जो आप हमेशा से सोचते थे। जब भी आप मोटिवेट नहीं फील करते, आपने कुछ आपको चाहिए मोटिवेट करने के लिए, आप एक्सरसाइज करना शुरू करो, आप जिम जाओ, या फिर आप नेचर के साथ कनेक्ट होना शुरू हो जाओ। उससे आपका माइंड रिलैक्स होता है। जब एक बार आपका माइंड रिलैक्स हो जाए देन फिर धीरे धीरे क्या होता है कि आपको समझ आने लगता है कि कोई बात नहीं, थोड़े से रेस्ट लेता हूँ, देन दोबारा मैं अपनी स्टडी करना शुरू करता हूँ। एंड जो आपका एनवायरनमेंट है यहाँ पे आप स्टडी कर रहे हो वो भी काफी कंफर्टेबल होना चाहिए। अगर वो मैसी है देन वो भी एक रीजन है कि भाई उतने आप एनर्जेटिक फील नहीं करोगे। एंड जब भी बात motivation की आती है, हमेशा ये सोचो कि जो सेल्फ डिसिप्लिन है वही एक की है। motivation को पढ़ने की बजाय सेल्फ डिसिप्लिन को पढ़ो, उससे आपको पता लगेगा कि ये पूरा प्रोसेस कैसे काम करता है। एंड एक चीज ध्यान में रखना, हमेशा लोग आपको देख रहे हैं, उनको पता है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, बिकॉज आप हमेशा सोशल मीडिया पे अपनी पर्सनल लाइफ को शेयर करते हो। दे नो कि आपके क्या ड्रीम्स हैं, क्योंकि आप सभी से डिस्कस करते हो। तो सबसे पहले एक चीज़ को अंडरस्टैंड करना है कि साइलेंस सबसे बड़ी आंसर है। किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि आप क्या काम कर रहे हो। Let your success be your noise. इस प्रोसेस में बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी, but at the end of the day you are responsible for yourself. सबसे बढ़िया चीज़ लाइफ की मुझे ये लगती है कि जो भी एक्शंस है ना, जो भी आपकी चॉइसेस हैं, रिजल्ट आपको ही मिलेंगे, चाहे वो चॉइसेस गलत हैं चाहे बढ़िया हैं। अगर अच्छे डिसीजन लोगे तो रिजल्ट आपको ही मिलेंगे, कोई और छीन के नहीं लेके जाएगा। एंड अगर आप गलत डिसीजन ले रहे हो तो आपको ही उसके रिजल्ट फेस करने पड़ेंगे। तो motivation के चक्कर में लोग बहुत पैसा खराब कर देते हैं, बड़े बड़े कोर्स खरीदेंगे, बहुत एक्सपेंसिव बुक्स खरीदेंगे, जो इन्फॉर्मेशन उनको इंटरनेट पे फ्री में मिल जाएगी उसके लिए वो इतना पैसा पे कर रहे हैं। बड़े बड़े सेमिनार्स लगाएंगे, उनको कोई ना कोई होप है कि इसको सुन के उनकी लाइफ चेंज हो जाएगी। देखो ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी पर्सन आपकी ऐसी लाइफ नहीं चेंज कर सकता। एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। मान लो आपने एक रेसलर बनना है, चाहे आपको ब्रॉक लेसनर ही क्यों ना ट्रेन करे, ब्रॉक लेसनर आपको डायरेक्शन देगा, गाइडेंस देगा, बट मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी, एफर्ट्स आपको ही लगाने पड़ेंगे। तो बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें खुद को ही लेनी पड़ेगी। तो प्लीज़ किसी की परमिशन का वेट मत करो। जो प्रेजेंट मोमेंट है दैट्स ऑल यू हैव. मैंने ये बड़ा ध्यान से सीखा है अपनी लाइफ में, बहुत बड़े बड़े मेंटर्स हैं, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स के साथ उन्होंने समझाया है, कोई सेशन वगैरह के थ्रू मैंने नहीं सीखा। एंड मुझे रियलाइज हुआ कि इतना टाइम हम ऐसे ही वेस्ट करते रहे। उस टाइम को आप यूटिलाइज कर सकते हो अपने गोल के लिए। उसको प्लान करो, छोटे छोटे स्टेप्स में डिवाइड करो, उससे ईजी लगेगा आपको। एंड आपके ब्रेन को हमेशा ईजी टास्क ही पसंद होते हैं। तो जो डिफिकल्ट प्रोसेस है उसको पार्ट्स में डिवाइड कर लो, बट इस ट्रैप से बाहर आने की कोशिश करो। अगर आप डिसिप्लिन की डेफिनेशन को समझोगे, उसकी साइंस को समझोगे, देन आपको रियलाइज होगा कि कहाँ पे आप गलती कर रहे थे। एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको और समझाता हूँ। मान लो कि आप मूवी देख रहे हो, उसमें दो लोग हैं, एक गोल की तरफ भाग रहे हैं, दोनों लोग बराबर मेहनत कर रहे हैं, पूरे एफर्ट डाल रहे हैं, उसमें से एक जीत जाता है। एंड देन फिर क्या होगा, आप किससे सीखना पसंद करोगे? उसी से जो जीता, जिसको जीत हासिल हुई। यही सोसाइटी की रियलिटी है, विनर को ही वो देखेंगे। एंड जो बंदा फेलियर था उसने भी मेहनत करी थी, बट लोग उसको नहीं सुनेंगे क्योंकि उसको फेलियर कंसिडर किया जाएगा। इस सोसाइटी की ये रियलिटी है, हमें हमेशा विनर बनना है। अदरवाइज जो भी हमने मेहनत करी है, जो भी हमारा hardwork रहा है उस प्रोसेस में, वो पे ऑफ नहीं करेगा, क्योंकि लोग हमें जज करेंगे, वो बोलेंगे कि इससे तो हो नहीं पाया या इसने तो गिव अप कर दिया। तो सोसाइटी हमेशा वेट कर रही है। एंड जब आप उस जीत को हासिल करोगे, लोग आपके पास आएंगे, आपसे सलाह लेंगे, एंड ये वही लोग हैं जो पहले आपका फन बनाते थे। तो इस ट्रैप से बाहर आओ। motivation की जगह कुछ ऐसे ट्रैप भी आज के टाइम में बन चुके हैं जिसमें करोड़ों लोग फंसे हुए हैं एंड उनको रियलाइज भी नहीं हो रहा, एंड उनको ये तब रियलाइज होगा जब बहुत ज्यादा देर हो जाएगी। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, इन चक्करों में मत फंसो, ज्यादा पैसे अपनी खराब मत करो, डिसिप्लिन की डेफिनेशन को समझो। बहुत सस्ती बुक्स हैं जो डिसिप्लिन के बारे में आपको बता देंगी, इंटरनेट पे फ्री में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, वीडियोस आपको मिल जाएंगी। सो इस ट्रैप से बाहर आओ, क्योंकि जब भी आप डिफरेंट मोटिवेशनल वीडियोस देखते हो, आपका बिलीफ सिस्टम चेंज होता है, आप कमेंट्स वगैरह रीड करते हो, आपको अलग अलग इन्फॉर्मेशन मिलेगी, कई बार मैसेज आप किसी गलत तरीके से समझ लोगे, सो वो वर्थ इट नहीं है। आपको क्या लगता है जो आपको मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा है, क्या उसमें कोई ऐसी पावर है कि डेली वो इतना ज्यादा एनर्जेटिक हो? ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। हम कई बार टायर्ड फील करते हैं, नहीं मन करता, चाहे आपके पास आपकी ड्रीम कार ही क्यों ना आ जाए, एक टाइम के बाद आप बोर हो जाओगे।
ये लाइफ की रियलिटी है, ये सभी के साथ ऐसा होगा। तो अगर आपको इस ट्रैप से बाहर निकलना है, सबसे पहले तो एक्सेप्ट करो कि ये कॉमन है। दूसरा, डिसिप्लिन के ऊपर काम करना शुरू कर दो। तीसरा, नेचर के साथ कनेक्ट होना शुरू हो जाओ। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, ग्रेटिट्यूड। इसकी डेफिनेशन को समझो, क्योंकि जिस लाइफ में आप रह रहे हो वो किसी के लिए ड्रीम लाइफ हो सकती है। बहुत लोग अप्रिशिएट ही नहीं करते कि उनके पास क्या है, उनको कभी रियलाइज ही नहीं हुआ। अगर उनसे वो छीन लिया जाए देन फिर उनको पता लगेगा कि क्या उनके पास था जो जिसको वो यूज़ नहीं कर पाए। हर एक पर्सन में कोई ना कोई नेचुरल टैलेंट होता है, आपको भी पता है कि आप किस चीज़ के लिए बने हो, तो उसके ऊपर काम करना शुरू कर दो। सबसे बढ़िया चीज़ है वो मैंने आपको बताई कि जो भी आपकी चॉइसेस है ना, रिजल्ट आपको ही मिलेंगे, कोई छीन नहीं पाएगा। अभी आपके ऊपर है कि आपकी चॉइसेस कैसी हैं। एंड आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि अगर आप भी इस ट्रैप में फंसे हुए थे एंड आप इससे बाहर निकलना चाहते हो। ट्रस्ट मी, आपके लिए मैं कुछ और ऐसी वीडियोस लेके आऊँगा जिससे आपको रियलिटी पता लगेगी कि कैसे कितने लोग अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं एंड उसकी बजाय उनको रियलिटी में क्या करना चाहिए जिससे वो अपनी लाइफ में बढ़िया कर सके। इतना ही था आज की वीडियो में। थैंक यू आप सभी का। अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना। Thanks for watching this video. Have an epic day.